दो बड़े यूट्यूबर और जाने माने मोटिवेशनल स्पीकर संदीप माहेश्वरी और डॉक्टर Vivek Bindra के बीच में एक स्कैम को लेकर विवाद शुरू हुआ था। दोनों ने खुलकर एक दूसरे पर आरोप लगाए थे और दोनों के बीच तू-तू मैं मैं इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि ये मामला कोर्ट तक जा पहुंचा। संदीप माहेश्वरी ने 11 दिसंबर को अपने चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया था, जिसमें एक लड़के ने बताया कि पचास हजार रुपये का कोर्स एक बड़े यूट्यूबर से खरीदा गया था और बिजनेस के नाम पर उसके साथ स्कैम किया गया, क्योंकि उसी कोर्स को उन्हें आगे बेचने के लिए कहा गया था और ये एक मल्टी लेवल मार्केटिंग होती है। संदीप माहेश्वरी ने सीधे शब्दों में इसे एक तरह का घोटाला करार दिया था और उन्होंने इस वीडियो में किसी का नाम लिए बिना ही ये सारी बातें कही थी, जिसके बाद संदीप माहेश्वरी पर इस वीडियो को सोशल मीडिया से हटाने का दबाव बनाया गया और उसी के बाद hashtag stop scam business trend करने लग गया। हालांकि अब इनका मामला कोर्ट में पेंडिंग है और कानूनी लड़ाई लड़ी जा रही है और इसी बीच कोर्ट ने संदीप माहेश्वरी को एक नोटिस भी जारी किया है। फरीदाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने आदेशों का उल्लंघन करने के लिए संदीप माहेश्वरी को ये नोटिस जारी किया है। 22 दिसंबर 2023 को फरीदाबाद की कोर्ट ने आदेश जारी करके दोनों पार्टीज को एक दूसरे के खिलाफ पब्लिकली कुछ भी बोलने पर रोक लगा दी थी। इस आदेश को 5 फरवरी 2024 को पक्का कर दिया गया, जिसमें एक दूसरे के खिलाफ किसी भी प्रकार के ऑनलाइन या ऑफलाइन अभियान जारी नहीं किए जाएंगे। लेकिन इन ऑर्डर के बावजूद भी संदीप माहेश्वरी ने 19 जनवरी और 10 फरवरी 2024 को ऑफलाइन बैठकों में डॉक्टर Vivek Bindra को अपमानित किया, जिससे उनकी सोशल इमेज को नुकसान पहुंचा है। कोर्ट ने इस उल्लंघन को एक्सेप्ट किया और कानूनी दांव पेच को बढ़ाते हुए संदीप माहेश्वरी को 28 मई को कोर्ट में पेश होने के लिए समय निर्धारित किया है। लेकिन ये पहली बार नहीं है जब संदीप माहेश्वरी को कोर्ट की फटकार का सामना करना पड़ा हो। इससे पहले भी उन्होंने डॉक्टर बिंद्रा के खिलाफ कई वीडियो बनाए हैं, जिसके कारण डॉक्टर बिंद्रा ने उन पर IPC के सेक्शन 499 और 500 के तहत मानहानि के लिए Summon भी जारी करवाया था। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।